Assalamu alaikum 7th class, how are you? Are you fine? 7th class, let's start our lecture. Today our lecture is again translation and question answer. Translation देखिए, page number 3 पे है. Learn that every Muslim is a brother to every Muslim and that the Muslims. Constitute on brotherhood, जान लो. Learn that every Muslim, जान लो. खर मुसलमान, दुसरे मुसलमान का बाई है. और ये कि मुसलमान बाईचारे को काईम करते हैं. Brotherhood कहते हैं बाईचारे को. Nothing shall be legitimate to a Muslim which belongs to fellow Muslim unless it was given freely and willingly. कोई चीज़ एक मुसलमान के लिए जायज नहीं होगी जो इसके किसी हम मुसलिम की मलकियत हो जब तक वो इसको अजादी और रजामंदी से ना दे. means कि अगर किसी के पास कोई जायदाद वगएरा है तो तब तक वो किसी दूसरे मुसलमान की जायज नहीं होगी. जब तक वो जो जिसके जायदाद है वो उसके मलकियत करार ना दे दे. अपने रजामंदी ना दे दे. तब तक उस पर उसकी कोई हग नहीं. ठीक है? Do not therefore do injustice to yourself. Do not justice. इसलिए हुद से ना इनसाफी ना करो कि आप किसी की चीज़ पर हुद से कबजा कर ले. All mankind is the progeny of Adam and Adam was created out of clay. तमाम नसल इनसानी आदम की उलाद हैं और आदम को मटी से बनाया गया है. हजरत आदम की बात हो रही है. Behold, every claim of privilege, whether that of blood of property is under my heels, except that of the custody of the काबा and supplying of water in the pilgrims. Behold, every claim. कि रहें कि देखो, इम्तियाजी हक का हर दावा, हाव नसल का हो या जाइदाद का, मेरी एडियों के नीचे है सवाई हाना काबा की नग्हे बाने के और हाजियों को पाने की फ्राहमे की हक के. ये अल्ला ताला इर्शाद फर्मा रहे हैं, कुराने करीम में, ठीक है? O people of Quraysh, don't appear on the day of judgment with the burden of this world around your neck. Quraysh के लोगों के रहे हैं कि ए कुरेश के लोगों, क्यामत करोज अपने गर्दरों में इस दुनिया के पोज़ के साथ ना आना. Where's other people may appear before the Lord with the reward of the hereafter, in that case I shall avail you, not against all. दूसरे लोग आहरत के इनामाद के साथ, अल्ला ताला के सामने पेश हूंगे. तो इस सूरत हाल में, अल्ला ताला के हैं, तुम्हारे किसी काम का, कोई भी जो काम है तुम्हारा, वो काम ना आ सकेगा. तूसरे लोग आहरत में अपने इनामाद के साथ, जब दूसरे लोग आहरत में अपने इनामाद के साथ पेश होंगे, तो तुम्हारा कोई भी काम, तुम्हारे काम नहीं आ सकेगा.